हेलो फ्रेंड्स, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे किचन में। करेले तो आपने बहुत बार बनाए होंगे और बहुत अलग-अलग तरीकों से भी बनाए होंगे, लेकिन आज की जो ये करेले की रेसिपी है ये अपने आप में यूनिक है, क्योंकि इसमें हम एक बहुत ही अलग तरह का मसाला डालने वाले हैं जो इस करेले के स्वाद को बिल्कुल अलग बना देता है। इस तरीके से अगर आप करेले बनाएंगे तो करेलों का जो कड़वापन है बहुत हद तक खत्म हो जाता है। तो आइए शुरू करते हैं आज की ये यूनिक सी करेले की रेसिपी। इसके लिए मैंने 250 ग्राम्स के करीब ताज़े करेले ले लिए हैं। आप देख सकते हैं ये करेले बिल्कुल हरे और ताज़े लग रहे हैं। तो यहाँ पर चाहे आपके करेलों का साइज़ कुछ भी हो, लेकिन करेले जो हैं वो ताज़े होने चाहिए। अब हमें करेलों को छीलना है। करेलों को छीलते समय इस चीज़ का बिल्कुल ध्यान रखें कि करेले के छिलके जो है बहुत नीचे तक हमें नहीं उतारने हैं, बस ऊपर जो आपको थोड़े मोटे छिलके लग रहे हैं उन्हें ही आपको बस उतारना है। तो आप देखिए किस तरह से मैंने उतारा है, ऊपर से अभी भी ये करेला बिल्कुल हरा ही नजर आ रहा है। तो इसी तरह से करेलों को छील करके आप रेडी कर लें। अब आती है करेलों को काटने की बारी। काटते वक्त भी हमें इसके लंबे और मोटे पीसेस काटने हैं। तो एक करेले का मैं तीन भाग कर रही हूँ और फिर से जो ये छोटे अलग-अलग भाग हैं इनको मैं लंबाई में काटने के बाद इन्हें चार लंबे भागों में बांट दूंगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरह से मैंने सारे करेले जो हैं वो काट करके रेडी कर लिए हैं। अब करेले जो हैं वो थोड़े से कड़वे तो होते ही हैं, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत हम इसका कड़वापन नमक से निकाल सकते हैं। अब इन पीसेस में आप नमक मिला दें। यहाँ पर मैं पूरा एक चम्मच भर करके इसमें नमक डाल रही हूँ। नमक मिक्स करके आप अच्छे से इसे ढक करके थोड़ी देर के लिए रख दें। अब जब तक हमारे करेले जो हैं वो नमक में अच्छे से भीग रहे हैं तब तक हम मसाला तैयार कर लेते हैं। मसाले के लिए कोई भी एक कढ़ाई ले लें, अच्छे से उसे गर्म कर लें। अब यहाँ पर सबसे पहले मैंने डाला है तीन टेबलस्पून के करीब कच्ची मूंगफली। इसके बाद यहाँ पर कुछ और खड़े मसाले हम डालेंगे। यहाँ पर वन टेबलस्पून मैंने ले लिया है खड़ा धनिया, दस से बारह यहाँ पर मैंने काली मिर्च ले ली है, हाफ टी स्पून के करीब जीरा है और वन टीस्पून भर करके यहाँ पर सौंफ है। इन सारी चीज़ों को आप डाल दें कढ़ाई में और इसे हल्का सा हमें रोस्ट करना है। जैसे ही इससे एक अच्छी सी खुशबू आने लगेगी, ये मसाले अच्छे से भुन जाएंगे। यहाँ आप ऐड कर दीजिए वन टीस्पून के करीब कसूरी मेथी और ये मैं छोटा सा एक हींग का टुकड़ा डाल रही हूँ। मेरे पास हींग पाउडर अभी ख़त्म हो चुका है, तो यहाँ पर मैं हींग जो है वो साबुत हींग डाल रही हूँ। आपके पास पाउडर है तो वन फोर्थ टी स्पून यहाँ पर हींग का पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं। कसूरी मेथी और हींग डालने के बाद आपको गैस का फ्लेम बंद कर देना है, नहीं तो ये सारी चीज़ें जल जाएंगी। अब इसे हल्का सा सेक लेने के बाद ये सारे जो खड़े मसाले हैं इन्हें किसी प्लेट में निकाल दीजिए ताकि ये ठंडा हो जाए। ठंडा होने के बाद ही हमें इसे पीसना है। अब आइए थोड़ा सा जो गीला मसाला है उसकी तैयारी भी हम कर लेते हैं। तो यहाँ पर प्याज मैंने दो ले लिए हैं। करेलों के कड़वेपन को थोड़ा सा दबाने के लिए यहाँ पर प्याज जो है वो ज्यादा यूज करना बहुत जरूरी है। प्याज की मिठास के कारण करेले का जो कड़वापन है वो थोड़ा सा कम हमें लगेगा। तो यहाँ पर दो बड़े प्याज मैंने ले लिए हैं, एक मीडियम साइज का टमाटर है, एक हरी मिर्च है और दस से बारह कलियां लहसुन की हैं।
इसके साथ ही हाफ टी स्पून मैंने अदरक का पेस्ट ले लिया है। प्याज को तो हम चॉप कर लेंगे, लेकिन बाकी की चीज़ों को भी चॉप करके हमें पीसना है। तो आइए इसे मैं चॉप कर लूँगी। तब तक आइए देखते हैं जो सूखा हमारा मसाला था वो भी बिल्कुल ठंडा हो चुका है। इसे हम सबसे पहले पीस लेते हैं। ग्राइंडर में ये सारी चीज़ें डाल दें और इसका एक पाउडर तैयार कर लें। यहाँ पर मूंगफली और जो खड़ा धनिया है उसकी वजह से इसका पाउडर बहुत फाइन नहीं कर पाएंगे आप, तो कोर्सली ही इसे ग्राइंड करके आप रेडी कर लें। तो ये सूखा मसाला हमारा रेडी हो चुका है। इसे आप अलग से प्लेट में निकाल करके ढक करके रखें, नहीं तो इसकी जो खुशबू है वो बहुत जल्दी उड़ जाती है। अब यहाँ पर जो दोनों प्याज थे उन्हें मैंने मोटा ही काट लिया है, बहुत बारीक प्याज काटने की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। अब बाकी की चीज़ों को भी मैंने चॉप करके इस ग्राइंडर में डाल दिया है। इसका भी एक पेस्ट बना करके आप रेडी कर लें। तो ये हमारा पेस्ट भी रेडी है। अब आइए हम देख लेते हैं अपने करेलों को। नमक की वजह से इन करेलों से थोड़ा सा मॉइस्चर भी रिलीज हुआ है और साथ ही साथ ये थोड़े से सॉफ्ट भी हो गए हैं। अब यहाँ पर इन करेलों को दो से तीन बार अच्छे से वॉश कर लीजिए, सारा पानी इसका निकाल लें और अब हम इसे फ्राई करेंगे। कढ़ाई में मैंने तीन टेबलस्पून के करीब तेल ले लिया है। अगर आपको सरसों तेल खाना पसंद है तो आप यहाँ पर सरसों तेल का भी यूज़ कर सकते हैं। तेल बहुत हल्का सा गर्म है, उसी वक्त हम हाफ टी स्पून के करीब हल्दी डाल देंगे ताकि हल्दी हमारी जले ना। अब जैसे ही तेल में हल्की सी हल्दी हमारी भुन जाएगी, ये जो करेले हमने धो करके रखे हैं उसे हम इसमें डाल देंगे। तेल में इसे अच्छे से मिक्स कर दें। अब यहाँ पर स्वाद के अनुसार हाफ टी स्पून के करीब मैंने नमक इसमें ऐड कर दिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके ढक करके हमें चार से पाँच मिनट इसे पका लेना है। तो यहाँ आप देखिए चार से पाँच मिनट के बाद करेले हमारे दिखने में ही सॉफ्ट लग रहे होंगे आपको। अब हमें ढकने की इसे ज़रूरत नहीं है, खुला करके ही हमें इसे अच्छे से थोड़ा सा लाल होने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर थोड़ा सा आपको पेशेंटली इसे फ्राई करना पड़ेगा, फ्लेम कम करके ही इसे फ्राई करें। छः से सात मिनट में ये आराम से फ्राई हो जाते हैं। तो आप देखिए धीरे धीरे इसे मैं चलाती रही हूँ और इस तरह से वॉल्यूम में भी ये काफ़ी रिड्यूस हो गए हैं। सब्जी काफ़ी आपको कम नज़र आ रही होगी, लेकिन ये अच्छे से भुन गए हैं। बस इस स्टेज पर हमें इसे भुनना बंद कर देना है और किसी प्लेट में हम इसे निकाल लेते हैं, क्योंकि इसी कढ़ाई में हम मसाला जो है वो तैयार करेंगे। तो ये प्लेट में मैंने सारे भुने हुए जो पीसेस थे करेले के वो मैंने निकाल लिए हैं। इसी कढ़ाई में मैंने डाल दिया है दो टेबलस्पून के करीब तेल। इस तेल में हम डाल देंगे हाफ टी स्पून के करीब जीरा। जीरा जैसे ही हमारा थोड़ा सा चटक जाएगा वैसे ही हम ये कटे हुए जो प्याज हमारे पास है वो हम डाल देंगे। अब यहाँ पर इस प्याज को अच्छे से गुलाबी होने तक भुनना बहुत जरूरी है। आंच को कम और ज्यादा एडजस्ट करते हुए आप इसे हल्का गुलाबी फ्राई कर लें। तो यहाँ पर प्याज हमारा अच्छे से भुन गया है। यहाँ पर हम अब यहाँ पर जो टमाटर वगैरह हमने पीस करके जो रखा था मसाला वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और इसके साथ यहाँ पर मैंने ऐड कर दिया है वन फोर्थ टी स्पून के करीब हल्दी और थोड़ा सा इसमें नमक हम ऐड कर देंगे। इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लें।
अब इस मसाले को भी हमें अच्छे से फ्राई करना है। सभी चीज़ों को मिक्स करके थोड़ी देर के लिए आप ढक दें, दो से तीन मिनट। अब यहाँ पर दो से तीन मिनट के बाद किस तरह से मसाला हमारा भुना हुआ नजर आ रहा है, इसे थोड़ा सा और अच्छे से भून लें। और यहाँ पर अब हम जो सूखा मसाला हमने कोर्सली ग्राइंड करके रखा था वो हम डालेंगे। जितना करेला है उस हिसाब से आपको यहाँ पर मसाला डालना है। तो यहाँ पर एक पाव करेले के लिए मैं यहाँ पर चार चम्मच ये सूखा मसाला ऐड कर रही हूँ। इस मसाले को भी अच्छे से इस गीले मसाले में मिक्स कर दें, अच्छे से इसे चला लें, थोड़ी देर और भून लें। इस सब्जी को एक अच्छा कलर देने के लिए यहाँ पर मैंने हाफ टी स्पून के करीब डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च। मिर्च को भी अच्छे से इस मसाले में मिला लें और यहाँ पर दो से तीन मिनट हम फिर से मसालों को अच्छे से भून लेंगे। अब ये मसाले हमारे बिल्कुल रेडी हैं। यहाँ पर जो हमने फ्राई करके करेले के पीसेस रखा है उसे मैं डाल दूंगी। करेले को भी अच्छे से इस मसाले में मिक्स कर लें। अब यहाँ पर हाफ कप पानी आप डाल करके इसे अच्छे से मिक्स कर लें और थोड़ी देर और हमें फाइनली इसे पकाना है। इस सब्जी का मसाला जो है वो आप थोड़ा सा गाढ़ा ही रखें। ग्रेवी होने पर ये सब्जी उतनी अच्छी नहीं लगती है। तो यहाँ पर मैंने अभी पानी तो डाला है, ये सिर्फ इसलिए है कि ये करेलों में ये मसाला जो है अच्छे से अंदर तक चला जाए। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि मसाला हमारा बिल्कुल थिक हो गया है। अब देखिए ये फाइनल टेक्सचर है हमारी सब्जी का, बिल्कुल मसाला करेले सभी अच्छे से मिक्स हो गए हैं। बहुत ही अच्छे से ये पक करके तैयार हो चुका है। बहुत ही बढ़िया खुशबू भी आ रही है फ्रेंड्स। इसमें हमने गरम मसाला वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया है, फिर भी इस सब्जी की खुशबू जो है वो बहुत ही अच्छी है। अब यहाँ पर फाइनली आप डाल दें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया इस सब्जी के टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा और ये सब्जी हमारी बिल्कुल बन करके रेडी है। अब इसे आइए हम सर्व कर लेते हैं। ये सब्ज़ी आप चाहे रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ भी इसका जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत ही बढ़िया लगता है। तो आप देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये। इस अलग से मसाले की वजह से इस सब्ज़ी की खुशबू जो है वो बहुत ही बढ़िया आ रही है। तो ये सारी सब्ज़ी मैंने इस प्लेट में निकाल दी है। तो आई होप फ्रेंड्स आप लोगों को आज की ये करेले की अलग तरह की सब्ज़ी ज़रूर पसंद आई होगी और आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरह की यूनिक और सिंपल रेसिपी के साथ हम फिर मिलेंगे। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।